भारतीय जनता पार्टी का कहना है कि किसान हमेशा से ही पार्टी के साथ रहे हैं। पिछले तमाम चुनावों के नतीजे इस बात के गवाह हैं। आपको बताते चले, sambit patra ने विपक्ष पर किसानों को भड़काने का आरोप लगाया है। वहीं किसानों का आंदोलन आज 19वें दिन भी लगातार जारी है। की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, सीधे सुनते हैं।
See, as far as Congress establishing a tent in शंभू border is concerned, उनका तो टेंट कब का उड़ चुका है कांग्रेस का। टेंट ही नहीं है तो टेंट लगाया है कहां से, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ये तो अध्यक्ष नहीं अपना चुन पा रहे हैं। ये जगह जगह टेंट लगा के दूसरे के आंदोलन को अपना आंदोलन बनाने से कांग्रेस पार्टी कोई उभर जाएगी, ऐसा नहीं होने वाला है। आज कांग्रेस पार्टी को आज किसान भी जानता है, मैं सुबह से देख रहा हूं, जितने बड़े कांग्रेस लीडर्स वहां से किसानों को आकृष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, आओ हमारा टेंट है, आओ हमारा भोजन है, उतना ही दूर किसान उनके टेंट और उनके भोजन से भाग रहा है। वो कहते हैं हम तो कांग्रेस के पास ही नहीं जाएंगे। आ, आपने देखा तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जिन्होंने कांग्रेस के साथ गठबंधन किया था, आज वो क्या कह रहे हैं? आज वो कह रहे हैं ये कांग्रेस आई नहीं है, ये कांग्रेस P है, कांग्रेस पनौती, कांग्रेस जिसको छुएगी वो खमा खत्म हो जाएगी। तो ये किसान भी समझ रहे हैं। ये पॉलिटिकल, थोड़े दिन पहले आप याद करिए, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री रो रो के क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे कि काश मैंने कांग्रेस का स्पर्श नहीं किया होता तो आज मेरे अच्छे दिन होते, मैंने कांग्रेस का स्पर्श कर दिया तो अब क्या हो गया है। तो कांग्रेस की चिंता ना करें, उनका कोई टेंट नहीं है, वो कितनी भी टेंट लगाने की कोशिश करें कुछ नहीं होने वाला है। मेरा तो सुझाव है कांग्रेस से, ये टेंट लगाना बंद करिए, अपना अध्यक्ष ढूंढिए भविष्य के लिए। देखिए, सुप्रीम कोर्ट का विषय है, पूरा विषय इमरजेंसी का सुप्रीम कोर्ट में गया है, सर्वोच्च न्यायालय है। We all have faith in the Supreme Court, let's wait for what the Supreme Court speaks on this issue. देखिए, भारतीय जनता पार्टी लोकतंत्र में विश्वास करती है। लोकतंत्र का एक प्रणाली होता है, उसी प्रणाली के सहारे भारतीय जनता पार्टी आगे बढ़ती है। हम कभी भी फासिस्ट पावर्स जो बंगाल में कर रही है उस पर विश्वास नहीं करते हैं।